नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस नए इन्फेस्ट वीडियो में जानेंगे जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज छात्रों की परीक्षा पर सरकार का सबसे बड़ा जो फैसला लिया गया है उसके बारे में। तो कौन सा फैसला लिया गया है परीक्षाओं को लेकर, वो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। साथ में आपको मैं बताऊँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जिससे आप लोगों को आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे टाइम टू टाइम। आप सभी को मालूम कि कल सबसे बड़ा अनाउंसमेंट लिया गया था परीक्षाओं को स्थगित करने का। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए। आप सभी बहुत सारे छात्र कह रहे थे प्रूफ दिखाइए और पूरी जानकारी दीजिए, तो संपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है, वो आपको इस वीडियो में मिलेगी। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर बहुत सारी अपडेट आपको मिल जाती हैं। तो ये सबसे बड़ा अनाउंसमेंट हुई है, जितनी भी उत्तर प्रदेश की जितनी भी यूनिवर्सिटी या फिर जितने भी कॉलेज हैं उनके लिए तो खासकर इंपॉर्टेंट है। आप प्रूफ पहले देख लीजिए। यहाँ पर डॉक्टर दिनेश शर्मा जो कि अपने ट्विटर हैंडल अकाउंट पर इन्होंने ट्वीट किया है, जो कि आप कह सकते हैं ये उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा मंत्री यानी उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सबसे बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिलेगी कि लिखा है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए माध्यमिक शिक्षा परिषद प्रयागराज बोर्ड की 8 मई से प्रस्तावित परीक्षाएं 20 मई 2021 तक तथा विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालयों की परीक्षाओं को 15 मई तक के लिए स्थगित किया गया है। परीक्षाओं के संदर्भ में मई के प्रथम सप्ताह में अगला निर्णय लिया जाएगा। तो ये सबसे बड़ी अनाउंसमेंट है। जो बोर्ड के जो छात्र हैं, जो बोर्ड के जो परीक्षाएं होनी थी टेंथ ट्वेल्थ की, उनकी जो परीक्षाएं हैं 20 मई तक, जो 8 मई से प्रस्तावित थी, ठीक है, वो 20 मई तक स्थगित कर दी गई हैं। ओके, लिखा है कि बोर्ड की 8 मई से प्रस्तावित परीक्षाएँ 20 मई 2021 तक तथा विश्वविद्यालय महाविद्यालय की परीक्षाओं को 15 मई तक स्थगित कर दिया गया है, ठीक है। तो जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज जो परीक्षाएं करा रहे थे अप्रैल में या फिर मई के पहले सप्ताह में या फिर 2 मई से 5 मई से, वो सभी परीक्षाएं यूनिवर्सिटी और कॉलेज की वो स्थगित कर दी गई हैं 15 मई तक। यानी 15 मई तक कोई भी परीक्षाएं नहीं होंगी उत्तर प्रदेश की, चाहे वो आगरा यूनिवर्सिटी हो, चाहे पूर्वांचल यूनिवर्सिटी हो, चाहे लखनऊ हो, चाहे कानपुर या फिर आप इलाहाबाद, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, सभी की परीक्षाएँ 15 मई तक स्थगित की गई हैं। और लिखा है कि परीक्षाओं के संदर्भ में परीक्षाओं को लेकर जो निर्णय है वो मई के प्रथम सप्ताह में लिया जाएगा कि परीक्षाएं वाकई में होंगी या छात्रों को प्रमोट किया जाएगा या फिर कब परीक्षाएं कराएंगी, ये सारी जानकारी मई के पहले सप्ताह में जानकारी बताई जाएंगी। तो ये सबसे बड़ी अनाउंसमेंट है जो कि आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं तो, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि 15 मई तक कोई भी परीक्षाएं नहीं होंगी, 15 मई के बाद ही कोई परीक्षाएं होंगी। फिलहाल 1 मई को जो मई के मई के जो पहले सप्ताह में कोई निर्णय आएगा, कोई अनाउंसमेंट होगी गवर्नमेंट की तरफ से, तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। लेकिन आप लोग अपनी तैयारी को जारी रखें जिससे आप लोगों को एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल सके। बात कर लेते हैं इस प्रदेश के अलावा अन्य प्रदेश के छात्रों की। तो दोस्तों बहुत सारे प्रदेश हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश और आप कह सकते हैं कि जो राजस्थान है, बहुत सारे स्टेट हैं जिनमें परीक्षाएं कंडक्ट कराई जाने का अनाउंसमेंट हो चुका है, बहुत सारी में आने वाले दिनों में हो जाएगा। तो उसके लिए हम आपको अपडेट कर देंगे। आप अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।